हाँ तो गाइस पंद्रह हज़ार में फ़ोन चाहिए तो मैं बताऊंगा पंद्रह हज़ार में पांच ऐसे स्मार्टफोन जो कि ऑलराउंडर फ़ोन होंगे ही। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कि आपको कौन सा फ़ोन चाहिए। जैसे कि आपको गेमिंग करना है वैसा फ़ोन चाहिए या फिर आपके क्या ज़रूरतें हैं, उस हिसाब से आप इस टॉप फाइव रैंकिंग के स्मार्टफोन को देख लेना। पांचों ही फ़ोन्स बेस्ट कमाल के फ़ोन ढूंढ कर निकाला है और बहुत ही कमाल के फ़ोन है पंद्रह हज़ार के प्राइस में। और इसमें बहुत ही कमाल के features मिलते हैं, जैसे कि आठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज, वन ट्वेंटी हर्ट्ज की हाई स्मूथ रिफ्रेश रेट, छः हज़ार मिली एम्पेयर की बैटरी और फोर्टी फाइव वोट का एक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, साथ ही सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच का एक बड़ा सा डिस्प्ले देखने को मिलेगा, प्लस गेमिंग फ़ोन भी रहने वाला है इस लिस्ट के अंदर और साथ ही साथ ऑलराउंडर फ़ोन भी रहेगा। तो दोस्तों फ़ोन काफ़ी कमाल के होने वाले हैं। तो चलिए इस टॉप फाइव रैंकिंग के स्मार्टफोन की लिस्ट को स्टार्ट करते हैं। So counting at number five smartphone. तो दोस्तों यहाँ पर आता है इन्फिनिक्स की तरफ से और ये फ़ोन एक ऑलराउंडर फ़ोन मान सकते हैं। मतलब गाइस कैमरा से लेकर परफॉर्मेंस से लेकर हर एक चीज़ बढ़िया है पंद्रह हज़ार के प्राइस में। तो ये आपके लिए एक परफेक्ट फ़ोन होगा। नाम है Infinix Note thirty five G। और गाइस देखें features को तो बहुत ही बढ़िया फ़ोन में features है, बट एक चीज़ इस फ़ोन में कमी रहेगा, वो आपको वीडियो के आगे बता ही दूंगा। सो गाइस चलिए इस फ़ोन के features के बारे में जान लेते हैं। तो भाई बैक प्लास्टिक का है और बैक लुक वाइज बहुत ही कमाल का खतरनाक देखने को मिलेगा। वेट 204 ग्राम है, यानी लाइट वेट फ़ोन है। सो गाइस बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, वेट लुक काफ़ी कमाल के हैं। और दोस्तों डिस्प्ले जो है वो 6.78 इंच का एक बिग डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि F H D plus I P S L T P S display है, जो कि one twenty hertz rate refresh rate को सपोर्ट करता है। 240 वोट का टच सैम्पलिंग रेट है, एनर्जी ग्लास का सपोर्ट है। साथ ही ये फ़ोन 580 निट्स पीक ब्राइटनेस के साथ भी आता है। तो डिस्प्ले वाइज बहुत ही कमाल का होने वाला है फ़ोन। बाकी फ़ोन के कैमरे के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी देखने को मिलता है, 2 मेगापिक्सल का एक कैमरा होगा और एक एआई लेंस भी रहेगा, यानी कि ट्रिपल लेयर कैमरा सेटअप के साथ इस फ़ोन का कैमरा मिलता है। टू के थर्टी एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी भी रहेगा। बाकी कैमरा फ़ोन का कमाल का है। So guys camera quality day light में अच्छा निकाल के देगा, बट बाकी लो लाइट में कैमरा थोड़ा मात खा जाता है। सॉफ्ट डिसेंट सा फोटो निकाल के देता है लो लाइट में। बाकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर मीडियाटेक डायमेंसिटी 6080 का एक 5G चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि 6 नैनोमीटर में बना हुआ है। 4 लाख से ऊपर का स्कोर निकाल के देता है, जो कि काफ़ी कमाल का अच्छा स्कोर है। और गेमिंग भी इसमें आप काफ़ी कमाल के कर पाओगे। 40 एफ पर गेमिंग निकाल के देता है, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस वाइज कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और एक अच्छी बात यह है इस फ़ोन में जो बेस वेरिएंट रहेगा वो चार G B extra virtual RAM के साथ आएगा और हायर जो वेरिएंट होगा वो आठ जी बी वर्चुअल रैम के साथ आएगा। साथ ही में डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिलता है, यानी कि दो फाइव जी सिम और एक एस डी कार्ड लगा पाओगे। साथ ही में I P fifty three rating के साथ ये फ़ोन मिलता है। और बैटरी की बात की जाए तो 5000 मिली एम्पेयर की बड़ी सी बैटरी है और 45 वोल्ट का एक फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट मिलता है, जो कि 30 मिनट में 75% तक चार्ज करके देगा और एक घंटे में फुल चार्ज करके दे देगा। साथ ही फेस अनलॉक और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाते हैं और ये दोनों बहुत ही ज़्यादा फास्ट खुल जाते हैं। और एक चीज़ अच्छी बात यह है कि 3.5 पॉइंट mm ऑडियो जैक भी मिलता है इस प्राइस में, जो कि आजकल काफ़ी सारे फ़ोन्स में ये चीज़ नहीं देखने को मिलता है। सारे फ़ोन्स में से गायब कर रहे हैं धीरे धीरे, बट इस फ़ोन में मिलेगा तो बहुत ही अच्छी बात है। तो भाई प्राइस क्या है इस फ़ोन का वो बताता हूँ। तो बेस वेरिएंट जो होगा वो चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, उसकी प्राइस पंद्रह हज़ार रुपये है। और पंद्रह हज़ार के प्राइस में आपको चार जी बी की वर्चुअल रैम भी देखने को मिलता है, यानी कि आठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज है। साथ ही में यहाँ पर एक और हायर वेरिएंट मिलता है आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी के साथ, और इसके अंदर आठ जी बी की वर्चुअल रैम मिलती है, यानी कि टोटल सोलह जी बी की रैम है इस फ़ोन में। और सोलह जी बी के रैम के अंदर पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये फ़ोन मिल जाएगा और बैंक ऑफर लगा के आपको पंद्रह हज़ार के प्राइस में ये फ़ोन मिल जाएगा। तो पंद्रह हज़ार के प्राइस में काफ़ी कमाल का ये फ़ोन है, तो जाइए चेकआउट कीजिए, काफ़ी कमाल का फ़ोन रहेगा। बाकी दोस्तों चलिए अब सैमसंग लवर्स के लिए तुम्हारे लिए भी कुछ फ़ोन रखा है, जो कि एक नॉन चाइनीज़ 5G फ़ोन लेना चाहते हैं पंद्रह हज़ार के प्राइस में, उनके लिए यह स्मार्टफोन रहेगा और एक सैमसंग का फ़ोन होगा। तो दोस्तों इस फ़ोन का नाम होगा सैमसंग गैलेक्सी ए फोर्टीन और पंद्रह हज़ार के प्राइस में एक काफ़ी कमाल का फ़ोन है। तो डिज़ाइन से शुरुआत करते हैं। तो देखो डिज़ाइन कुछ ऐसा देखने को मिलता है, प्रीमियम लेवल का मिल जाता है, जो कि आप लोग देख ही सकते हो। प्लास्टिक बैग है बैग में और 201 ग्राम का फ़ोन का वेट है। तो लुक वाइज भाई बहुत ही कमाल का फ़ोन है और बहुत ही प्रीमियम लुक देता है, जैसा कि तीस चालीस हज़ार के फ़ोन्स में मिलते हैं उस तरह का लुक देखने को मिलता है। साथ ही में यहाँ पर 6.6 इंच की एक फुल एच डी प्लस रेसोल्यूशन का एक I P S L C D display panel देखने को मिलता है। साथ ही नाइन्टी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट। बाकी इस फोन में जो डिस्प्ले है इसमें पंचोल होल कटआउट कैमरा नहीं देखने को मिलता, तो बेसल एवरेज साइज के है। बाकी सैमसंग के फोन्स डिस्प्ले में तो अच्छे होते ही है, तो डिस्प्ले में नो डाउट काफ़ी कमाल का होगा सैमसंग का ये Samsung Galaxy A fourteen five G.
तो अब बात कर लेते हैं फ़ोन के कैमरे के बारे में। तो ये 50 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ आएगा। ट्रिपल लेयर कैमरा सेटअप होगा इस फ़ोन में और बाकी दो दो मेगापिक्सल के और दो कैमरा देखने को मिल जाते हैं। टेन एटी पी पे थर्टी एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। सेल्फी भी यहाँ पर थर्टीन मेगापिक्सल का मिल जाता है। सो कैमरा एवरेज है, ठीक ठाक वीडियो रिकॉर्डिंग और फोटोज़ को खींच पाओगे। बाकी इस फ़ोन को जिसने लिया है या फिर इस टॉप फाइव रैंकिंग स्मार्टफोन में जो भी स्मार्टफोन बता रहा हूँ उनमें से इन पांचों स्मार्टफोन में से किसी ने भी लिया है तो वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कमेंट बॉक्स में, क्योंकि पंद्रह हज़ार के प्राइस में ये फ़ोन लेना चाहते हैं उनके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाएगा कि लेना चाहिए या फिर नहीं। फीडबैक आप दे सकते हो कमेंट बॉक्स में, क्योंकि पंद्रह हज़ार इन्वेस्ट करने वाले हैं तो पंद्रह हज़ार के प्राइस में आप अपने फ्रेंड्स को बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि ये फ़ोन कैसा रहेगा। सो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन के बारे में। तो परफॉर्मेंस के बारे में बात कर लेते हैं। परफॉर्मेंस यहाँ पर एक्सिनोस का थर्टीन थर्टी का एक फाइव जी चिपसेट देखने को मिलता है जो कि फाइव नैनोमीटर में बना हुआ है और परफॉर्मेंस अच्छा निकाल के दे देता है। हाई गेमिंग तो नहीं कर पाओगे, बाकी ठीक ठाक गेमिंग कर पाओगे, यानी कि गेमर्स के लिए ये फ़ोन तो नहीं है। बाकी डेली टास्क आराम से पूरा करके दे देगा। बाकी ये फ़ोन परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी बढ़िया है, चार लाख से ज़्यादा एंटुटू स्कोर निकाल के देता है जो कि काफ़ी कमाल का स्कोर है पंद्रह हज़ार के प्राइस में। बाकी पाँच हज़ार मिली एम्पेयर की बैटरी भी मिल जाती है और नॉर्मल सा एक पंद्रह वोल्ट का चार्जर भी मिलता है और ये एक से डेढ़ दिन तक बैटरी बैकअप दे देगा आराम से। बाकी साइड में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फेस अनलॉक है, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। और अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो चार जी बी चौंसठ जी बी का स्टोरेज जो आता है उसका प्राइस सोलह हज़ार रुपये है, लेकिन ऑर्डर जब आप करोगे तो पाँच सौ का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आपके पास एच डी एफ सी का कार्ड है तो आपको पंद्रह सौ का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा, यानी कि चौदह हज़ार में ये फ़ोन आपको मिल जाएगा। सो चौदह हज़ार के प्राइस में ये फ़ोन एक बहुत ही कमाल का रहेगा। बाकी दोस्तों इस फ़ोन में और खासियत देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि three point five M M audio jack है, डेडिकेटेड सिम स्लॉट मिल जाता है, यानी कि दो फाइव जी सिम और एक एस डी कार्ड भी लगा पाओगे। और एंड्रॉयड थर्टीन पे ये फ़ोन आता है। सो भाई सैमसंग लवर्स के लिए ये फ़ोन बहुत ही कमाल का है, या फिर नॉन चाइनीज़ फ़ोन लेना चाह रहे हैं उनके लिए बेस्ट सैमसंग का स्मार्टफोन रहेगा ये। सो गाइस चाहिए चेकआउट कीजिए, बहुत ही कमाल का फ़ोन है। सो गाइस अब आते हैं अपने नंबर थर्ड के स्मार्टफोन को लेकर। सो गाइस ये फ़ोन पोको की तरफ से आता है, Poco X five five G smartphone. लेकिन अगर आपको पोको का फ़ोन नहीं चाहिए तो जाओ नंबर टू और वन पे, क्योंकि वो दोनों पंद्रह हज़ार के प्राइस में काफ़ी कमाल के फ़ोन है और उनमें जो फीचर और स्पेसिफिकेशन परफॉर्मेंस जो मिलता है वो कमाल के होने वाले हैं। तो जाइए नंबर टू और वन पे, उनको जाओ चेकआउट कीजिए अगर आपको पोको का फ़ोन नहीं चाहिए। बाकी इस फ़ोन पे आते हैं तो दोस्तों प्रोसेसर काफ़ी कमाल का है, डिस्प्ले, बैटरी, कैमरा बहुत बढ़िया है, डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया है, नो डाउट। कैमरा मॉड्यूल काफ़ी कमाल का है जैसा कि आप देख ही सकते हो। बैक में प्लास्टिक है अगेन, वेट फ़ोन का 188 ग्राम से। आउट ऑफ द बॉक्स ये फ़ोन एंड्रॉयड 12 पे भी आता है। बाकी फ़ोन दोस्तों बहुत ही बढ़िया है। बाकी फ़ोन के बेस्ट हाईलाइटिंग पॉइंट के बारे में बताऊं तो वो फ़ोन का होगा डिस्प्ले, जो कि 6.67 इंच का F H D plus AMOLED display panel देखने को मिलता है एंड 120 हर्ट्ज का हाई स्मूथ रिफ्रेश रेट और पंचोल होल कटआउट के साथ भी मिल जाता है ये फ़ोन। 240 वोट का टच सैम्पलिंग रेट भी है, 700 नीट्स की पीक ब्राइटनेस लेवल भी देखने को मिल जाता है, प्लस कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास के प्रोटेक्शन के साथ ये फ़ोन आता है। तो प्राइस के हिसाब से ये फ़ोन डिस्प्ले में नेक्स्ट लेवल रहने वाला है, बहुत ही कमाल का फ़ोन का डिस्प्ले रहेगा। बाकी फ़ोन के कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं तो ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, साथ ही 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस भी है। बाकी इस फ़ोन में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी भी मिल जाता है और 1080p पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। तो प्राइस के हिसाब से कैमरा अच्छा रहेगा, फ़ोटोज़ अच्छे आते हैं और जो 15 से 20 हज़ार के प्राइस में जो फेमस प्रोसेसर मिलता है वही परफॉर्मेंस इस फ़ोन में भी मिलेगा, जो कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 एक 5G चिपसेट देखने को मिलता है। तो परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी कमाल का अच्छा निकाल के देता है परफॉर्मेंस। साथ ही में छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज है और छः जी बी रैम के साथ आपको पाँच जी बी की वर्चुअल रैम भी मिल जाता है। तो भाई काफ़ी कमाल का फ़ोन बन जाता है। पाँच हज़ार मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी है और थर्टी थ्री वोल्ट का एक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है। साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट सेंसर है और फेस अनलॉक भी देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत फास्ट खुलते हैं। प्राइसिंग के बारे में बात करें तो छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी जो है, जिसकी प्राइस पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाती है और पंद्रह हज़ार के प्राइस में आपको छः G B plus five G B की वर्चुअल रैम यानी कि ग्यारह जी बी का रैम मिलता है। तो देखो पोको के फ़ोन लेने से पहले मैं आपको पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा जो काफ़ी हाइप बनी रखी है। पोको के फ़ोन्स जो होते हैं वो उनमें मदरबोर्ड में काफ़ी इशू देखने को मिलता है, जो कि यह चीज़ बहुत ही ध्यान देने वाली बात होगी। तो अब आपको डिसाइड करना है कि पंद्रह हज़ार के प्राइस में आपको कौन से ब्रांड का फ़ोन लेना है। तो अब आपको डिसाइड करना है क्योंकि आपके पैसे है, आपकी मर्जी, पोको के फ़ोन्स लो या फिर कोई और ब्रांड का फ़ोन। अगर आपको ब्रांड फ़र्क नहीं पड़ता तो आप इस फ़ोन पर डेफिनेटली जा सकते हो, क्योंकि performance, display, camera, battery, storage ये सारी चीज़ें काफ़ी कमाल के हैं इस फ़ोन में। सो नो डाउट ये स्मार्टफोन आप डेफिनेटली ले सकते हो, पर आपको जैसा कि कहा पोको के फ़ोन्स लेने से पहले आपकी मर्जी। सो लेट्स वीडियो में गाइस आगे बढ़ते हैं और अब जो आता है नंबर टू पे स्मार्टफोन वो कौन सा है। सो वो गाइस मोटो की तरफ से मोटोरोला जी सिक्सटी टू एक फाइव जी फ़ोन है। और देखो पंद्रह हज़ार के प्राइस में इस फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा यूट्यूबर सजेस्ट करते हैं। पंद्रह हज़ार के प्राइस में फीचर वाइज बहुत ही कमाल का फ़ोन है। तो इस फ़ोन के माइनस पॉइंट और प्लस पॉइंट भी रहेंगे, क्या है वो तो आपको वीडियो के आगे बता ही दूंगा। फीचर्स पहले जान लेते हैं क्या है। तो यहाँ पर 6.5 इंच का F H D plus I P S L C D display panel मिल जाता है।
बाकी 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रेट की स्मूथ रिफ्रेश रेट मिल जाता है, पैंडा ग्लास प्रोटेक्शन मिलता है with punch hole cutout camera के साथ। तो डिस्प्ले भाई बहुत ही कमाल का रहेगा, नो डाउट। बाकी यहाँ पर कैमरा 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी मिल जाता है और जो कि क्वाड कैमरा सेटअप के साथ आता है। 16 मेगापिक्सल का एक फ्रंट सेल्फी कैमरा है, 1080p पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। ठीक ठाक फ़ोन का कैमरा है, डिसेंट सा। और मैंने फ़ोटोज़ जब निकाले तो ठीक ठाक मुझे लगा। कैमरा उतना अच्छा नहीं है बट परफॉर्मेंस काफ़ी कमाल का है। डे टू डे लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो कि फेमस प्रोसेसर देता है पंद्रह बीस हज़ार के प्राइस में, वही फ़ोन में प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 का एक 5G चिपसेट होगा। तो परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी कमाल का फ़ोन है अगेन, और कोई भी लेक या फिर प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर कमाल की बात यह है कि 3.5 mm ऑडियो जैक है, हाइब्रिड सिम देखने को मिलता है, यानी कि एक 5G सिम और एक एसडी कार्ड डाल पाओगे। बाकी यहाँ पर 12 5G बैंड्स का भी सपोर्ट मिल जाता है, 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी भी है और 20 वोट का एक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिल जाता है। बाकी यहाँ पर side mounted fingerprint sensor, face unlock भी मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा है, फास्ट है। और एक चीज़ इसमें बहुत ही कमाल का लगा जो कि स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं एंड डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, तो ये काफ़ी कमाल का लगा मुझे इस फ़ोन में। तो इस फ़ोन के प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जो मिलता है इसके लिए आपको देना पड़ेगा पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये और कार्ड ऑफर बैंक वगैरह लगा कर आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। पंद्रह हज़ार के प्राइस में काफ़ी कमाल का ये फ़ोन रहेगा, तो पंद्रह हज़ार के नीचे ये फ़ोन मिल जाएगा। साथ ही इस फ़ोन में एक बहुत ही कमाल का बात लगा जो कि क्लियर एंड्रॉयड एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, जो कि प्राइस के हिसाब से बहुत ही कमाल का है, यानी कि 20 से पच्चीस हज़ार के प्राइस में भी ये चीज़ नहीं मिलता, तो काफ़ी कमाल का मुझे ये लगा। सो गाइस डेफिनेटली इस स्मार्टफोन पर जाना चाहिए पंद्रह हज़ार के प्राइस में। सो गाइस अब फाइनली नंबर वन के स्मार्टफोन के आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पर गाइस ये phone feature wise next level वाला है, बट कुछ कमियाँ है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है किसी को कैमरा पसंद है, किसी को परफॉर्मेंस, किसी को हाई बैटरी, किसी को बिग डिस्प्ले और किसी को ऑलराउंडर फ़ोन पसंद है, तो सबकी अलग अलग चॉइस है। तो इस टॉप फाइव रैंकिंग में पांचों ही फ़ोन अपने हिसाब से आप देख लेना कि आपको क्या चाहिए, तो उस हिसाब से आप फ़ोन बाई कीजिएगा। पांचों ही फ़ोन अपने हिसाब से कैटेगरी में काफ़ी कमाल के रहेंगे। सो गाइस नंबर वन के स्मार्टफोन को लेकर बात कर लेते हैं। तो ये फ़ोन आई क्यू की तरफ से आता है, I Q Z seven five G. तो बात कर लेते हैं फ़ोन के डिज़ाइन से, तो प्लास्टिक बैक है फ़ोन का डिज़ाइन, वेट 175 ग्राम्स होने वाला है, 6.38 इंच की एमोलेड डिस्प्ले पैनल देखने को मिलता है, साथ ही 90 हर्ट्ज रेट की रिफ्रेश रेट, 360 हर्ट्ज रेट की touch sampling rate and water drop notch display आता है इस फोन में। 1300 निट्स की ब्राइटनेस लेवल है, हाई ब्राइटनेस लेवल मिल जाता है डिस्प्ले में, बेजल्स एवरेज मिल जाते हैं, डिस्प्ले अच्छा है, 4500 मिली एम्पेयर की बैटरी, 45 वोट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 का एक 5G चिपसेट मिलता है जो कि 6 नैनोमीटर पे बेस्ड है। साढ़े चार लाख से ऊपर का अंतुतु स्कोर निकाल के देता है। सो गेमिंग में नो डाउट बहुत ही कमाल का ये चिपसेट रहता है और इससे आप 90 FPS पर गेमिंग कर पाओगे, जो कि बहुत ही कमाल का बात ये लगा। बाकी यहाँ पर six G B RAM, one twenty eight G B storage मिलता है, साथ ही एट जी बी और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज मिल जाता है। बाकी यहाँ पर ये phone L P D D R four X RAM support के साथ आता है, U F S two point two का स्टोरेज टाइप मिल जाता है एंड ये phone out of the box Android 13 पे भी आता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, जो कि आजकल साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलते हैं उनसे बहुत ही कमाल का अच्छा है। बाकी यहाँ पर एच डी आर का भी सपोर्ट मिल जाता है and I P fifty four rating के साथ भी मिल जाता है ये फ़ोन। कैमरे के बारे में बात करते हैं तो नेक्स्ट लेवल कैमरा मिल जाता है, क्योंकि प्राइमरी कैमरा जो कि है वो 64 मेगापिक्सल का ओ I S sensor के साथ आता है, जो कि 20,000 के कम के प्राइस में मिलना ओ I S बहुत ही बड़ी बात है। एंड मेरे ख्याल से ये पहला फ़ोन होगा 20,000 के अंदर जो कि ओ I S के साथ आता है। 2 मेगापिक्सल का डेप्थ है एंड सेल्फी यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का मिल जाता है। तो नो डाउट कैमरा बहुत ही कमाल का रहेगा। फोर के थर्टी एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्डिंग और फोटोज़ को खींच पाओगे। बाकी यहाँ पर three point five M M audio jack मिलता है एंड हाइब्रिड सिम स्लॉट भी मिल जाता है। तो ओवरऑल ये फ़ोन डिस्प्ले से लेकर कैमरा, स्टोरेज, बैटरी, प्रोसेसर से लेकर बहुत ही बढ़िया है। सिक्स जी बी की रैम मिलती है and one twenty eight G B की स्टोरेज, जिसके लिए आपको देना पड़ेगा seventeen thousand four hundred ninety nine rupees. So you know बहुत ही कमाल का फ़ोन ये है जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। सो गाइस यही है नंबर 1 पे स्मार्टफोन। सो गाइस आप बताओ कौन सा फ़ोन लेना चाह रहे हो इस टॉप 5 रैंकिंग के स्मार्टफोन में, आप बताओ जल्दी से कमेंट बॉक्स में।